PET CARE CLINIC ANIMAL में आपका स्वागत है। आज हम डॉग को live Deworming करेंगे, जिससे आपको पता चलेगा कि डिवॉर्मिंग डॉग को कैसे करते हैं। होता ऐसे है कि डॉग को, जो बड़ा डॉग होता है, जैक स्टॉप, इस तरफ जी, तो ऐसा होता है कि जब छोटा पपी होता है उसको हम एक माह बाद डिवॉर्मिंग करते हैं, फिर दूसरे माह, फिर तीसरे माह। लेकिन जब वो तीन माह का हो जाए फिर हम उसको तीन माह बाद डिवॉर्मिंग करते हैं। और उसके बाद जब वो साल का हो जाता है तो फिर हम उसको साल में दो बार या तीन बार उसकी डिवॉर्मिंग करते हैं, या जब हम ज़रूरत पड़े। यानी कि जब हम देखें कि हमारा डॉग अब सुस्त हो गया है, खाना ठीक तरह से नहीं खा रहा, तो फिर उसकी डिवॉर्मिंग बहुत ज़रूरी हो जाती है। डिवॉर्मिंग होती क्या है? डिवॉर्मिंग ये होती है कि इनके पेट में, स्टमक में ऑटोमेटिकली वॉर्म जो उनसे होते हैं ना, वो जनरेट होना शुरू हो जाते हैं, यानी कि इनके पेट में कीड़े ऑटोमेटिकली बनना शुरू हो जाते हैं। तो वो जब तक हम उनको मारते नहीं हैं तब तक ये सेट नहीं होते। ये खाना खाना कम कर देते हैं और बाज़ सूरतों में तो बिल्कुल ही खाना खाना छोड़ देते हैं। तो चलें हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और मैं अब आपको दिखाता हूँ कि इसको हमने डिवॉर्मिंग इसकी हमने कैसे करनी है। तो मैं इसके लिए एक टैबलेट लेकर आया हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ। ये इसका नाम है ज़ेंटिल। ये आपको किसी भी वेटनरी स्टोर से भी मिल जाएगी। इसको क्लोज़ करके दिखाइए ज़रा। किसी भी वेटनरी स्टोर से भी मिल जाएगी और किसी भी आम मेडिकल स्टोर से भी आपको मिल जाएगी। ठीक है जी। इसमें दो गोलियाँ होती हैं, टू टैबलेट्स होती हैं। ये देखिए, ये दो गोलियाँ इसमें होती हैं। ये इसकी मुकम्मल खुराक है। ये दो गोलियाँ हमने इसको खिलानी है पीस के, किसी भी मीठी चीज़ में डाल के। तो चलो मैं आप आपको दिखाता हूँ कि हमने इसको, जैक प्लीज़ स्टॉप इस, तो इसको मैं आपको कंप्लीट दिखाता हूँ कि इसको हमने कैसे करना है। ये देखें, इसको हम पहले पीस लेंगे अच्छी तरह ताकि इनको खिलानी आसान हो जाए। ये पीस ली है। अब इसमें सिर्फ मीठी ब्रेड है, थोड़ी सी शुगर ऐड की है और इसमें थोड़ी सी चाय डाली है ताकि बिल्कुल शौक से इसको खा ले। अब हम इसको इसमें ऐड करते हैं। ये हमने एक ऐड कर दी है। ये इसमें हमने दोनों गोलियां ऐड कर दी हैं। इसको हम थोड़ा सा मिक्स कर देंगे। ये इसको अच्छी तरह मिक्स करने के बाद हम इसको इसमें डाल देंगे और अब हम इसको डॉग को खिलाएंगे। जैक, ये देखें, इसने शौक़ से सारा खा लिया है। लेकिन एक चीज़ का आपने ख्याल रखना है कि डॉग आपका जो सा है, इसने इसका पेट खाली होना चाहिए इस मेडिसिन के लिए। यानी कि इसको खाना खाए हुए कम से कम दो से ढाई घंटे हो गए हों, तब आपने इसको ये देना है। और अब हम इसको मज़ीद दो से ढाई घंटे कुछ भी नहीं देंगे। और ये दो से तीन दिन में बिल्कुल ठीक हो जाएगा, पहले की तरह से खाना शाना बिल्कुल ठीक खाना शुरू कर देगा, खेलना शुरू कर देगा, बिल्कुल फ्रेश हो जाएगा। मैं इसी तरह आपको छोटी छोटी और शॉर्ट वीडियो पेश करता रहूँगा ताकि आपको पेट वगैरह पालने के लिए आसानी हो। ओके जी, गुड बाय।